So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत करेंगे मझगांव के साथ। Mazagon Dock ship builders limited की अगर हम बात करें तो स्टॉक ने आज बेहतरीन रैली बताई। कल जो लेवल हमने स्टॉक में डिस्कस किए एग्जैक्टली उन्हीं लेवल्स पे यहाँ पर उन्हीं पॉइंट्स को ब्रेक करता हुआ ये शेयर आगे बढ़ा। और स्टॉक में आप अगर आप देखोगे तो रिकॉर्ड तोड़ ग्रोथ देखने को मिली है। रिकॉर्ड तोड़ ग्रोथ यानी अगर आप देखो तो स्टॉक में 18.37% तक की ग्रोथ रही है। आज शेयर ने अगर देखें अपने नए ऑल टाइम हाई क्रिएट किया, एक नई हिस्ट्री है स्टॉक क्रिएट करता हुआ नजर आ रहा है। इसके 52 वीक के हाई के ऊपर आप नजर डालो, 5580 रुपीज़ का इसका 52 वीक का हाई है। और ये हाई कब लगा? ये हाई लगा है आज के दिन। 5580 रुपीज़ का हाई आज के दिन स्टॉक ने लगा दिया है। और अभी अगर देखिए मार्केट क्लोज होने में और स्टॉक ट्रेड कर रहा है 5547 रुपीज़ के अराउंड। और शेयर में अगर रिटर्न्स की बात करें तो 862.45 रुपीज़ तक के रिटर्न सिर्फ एक दिन के। ये आज के रिटर्न्स मैं आपको बता रहा हूँ 18.27% के मैं आप पर। लास्ट फाइव डेज की अगर बात करें तो 22% से ज़्यादा ये शेयर बढ़ गया है लास्ट फाइव डेज में। और खासकर ग्रोथ हमें 2 जुलाई से देखने को मिली। यहाँ पर परसों से स्टॉक कंटिन्यू बढ़ रहा है और लगभग परसों से लेके अब तक की अगर बात करें यानी 2 जुलाई से लेके अगर 4 जुलाई तक की अगर हम बात करें तो स्टॉक में अगर आप देखोगे तो 1200 के अराउंड तक के रिटर्न्स हमें देखने को मिलते हैं, जो काफ़ी बड़े नंबर्स हैं। और आज एक ही दिन में अगर स्टॉक की बात करें तो 850, 860 के अराउंड ये ट्रेड कर रहा है, तो काफ़ी बड़े मोमेंटम्स जो है स्टॉक में नजर आ रहा है। कई बड़ी डील्स यहाँ पर हुई थी, इंडियन नेवी के साथ बड़ी डील्स हुई, ओप्स की न्यूज़ यहाँ पर आई। उसके बाद तो स्टॉक जो है कंटिन्यूसली बढ़ता हुआ यहाँ पर नजर आया। यहाँ पर मार्केट कैप से रिलेटेड बड़ी न्यूज़ मैं आपको बताऊंगा, बट उससे पहले यहाँ पर अगर देखें कुछ बड़े फर्म्स हैं जिनकी ओर से काफ़ी बड़े टारगेट्स मझगांव में दिए जा रहे हैं। छः हज़ार पाँच सौ रुपये के अराउंड तक के टारगेट यहाँ पर दिए जा रहे हैं। तो किनकी ओर से टारगेट दिया जा रहा है, तो इनका नाम है Ravi Singh, S V P retail researchers के यहाँ पर अगर देखें एक रिसर्च एनालिस्ट, उनकी ओर से यहाँ पर अगर देखें 6500 का टारगेट दिया है वन ईयर के लिए। बिल्कुल एक साल के लिए 6500 का टारगेट इनकी ओर से दिया गया और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें टारगेट आने वाले टाइम में जल्द ही अचीव होने वाला है। वही अगर हम बात करें तो यहाँ पर मझगांव का जो मार्केट कैप है वो वन ट्रिलियन को हिट कर गया है, जो काफ़ी बड़ी खुशखबरी यहाँ पर हमें नजर आती है। This ship building stock has jumped 108% from June low. यहाँ पर अगर देखें मार्केट कैप जो है वन ट्रिलियन को हिट कर गया। ये मैं बात कर रहा हूँ मझगांव की। Mazagon Dock stock rise, shares of Mazagon Dock Ship Builders are continued at their upward momentum Hitting a new high of 4989 gaining 6.5 percent. ये मॉर्निंग की हम बात कर रहे हैं, बट यहाँ पर अगर देखिए ऑलरेडी स्टॉक 5500 प्लस यहाँ पर चले गया है और इसने जो यहाँ पर टारगेट हिट किया है, जो यहाँ पर अगर देखें जो इसने अपने मार्केट कैप को हिट किया वो वन ट्रिलियन के अराउंड तक का चले गया, जो काफ़ी बड़ी न्यूज़ यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए जो एनटीक्यू स्टॉक ब्रोकिंग फर्म है उनकी ओर से भी जून क्वार्टर के लिए एक बड़े लेवल पे यहाँ पर अगर देखें जो जून क्वार्टर में जिन स्टॉक्स के रिजल्ट्स आएंगे उनमें उन्होंने टॉप डिसेवन स्टॉक्स को यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पे उन्होंने अपनी लिस्ट में रखा है, जैसे मझगांव हो गया, कोचिन शिप कोचिन शिप यार्ड हो गया, फिर बी डी एल हो जाता है, बी एम एल हो जाता है, एच एल की बात करें या फिर बी एल की बात करें तो इनको यहाँ पर इन्होंने रखा है और इनका मानना है कि ये लगभग 27 परसेंट तक की ग्रोथ बता सकते हैं ईयर ऑन ईयर के बेसिस पे। तो ये बड़े नंबर्स यहाँ पर अगर देखें एनटीक्यू ब्रोकिंग फर्म की ओर से दिए जा रहे हैं, काफ़ी बड़े टारगेट यहाँ पर इनकी ओर से दिए जा रहे हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें काफ़ी हद तक पॉजिटिव भी है कुछ शेयर्स में, और जैसे बी एल में पॉजिटिव है, एच एल में यहाँ पर अगर देखें इनका मानना है 267 B P S year on year पे डाउन जा सकता है, तो ऐसा इनका मानना है। बट यहाँ पर अगर देखें बिल्कुल जो मझगांव है, मझगांव में भी ये बिल्कुल पॉजिटिव नज़र आते हैं। जो इनकी सेल्स यहाँ पर बढ़ रही है, सेल्स के मामले में काफ़ी आगे रहने वाला है। यहाँ पर अगर हम बात करें मझगांव की तो जून 2024 में जो इनकी सेल्स है 34,078 करोड़ के अराउंड तक की यहाँ पर रह सकती है। तो यहाँ पर एक बड़े अनुमान यहाँ पर लगाए जा रहे हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए इनकी ओर से नंबर्स दिए जा रहे हैं जो काफ़ी बड़े हैं और बिल्कुल यहाँ पे अगर देखा जाए जून 24 की जो सेल्स इनकी होने वाली है वो शानदार हो सकते हैं। तो कई बड़े ब्रोकरेज फर्म्स यहाँ पर टोटली पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं इन पर्टिकुलर शेयर्स में। तो उम्मीद है कि आगे अगर देखा जाए तो इन पर्टिकुलर नंबर्स का एक पॉजिटिव इफेक्ट पड़े इन पर्टिकुलर शेयर्स के ऊपर। तो यहाँ पर मझगांव के अगर लेवल्स की बात करें तो क्या लेवल्स है और हमें किन पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर हमें ध्यान देना चाहिए, तो हम आ जाते हैं इसके लेवल्स के ऊपर। और कल जो पॉइंट हमने डिस्कस किए थे उन्हें अगर हम फिर से डिस्कस करें तो शेयर ने आज बेहतरीन रिटर्न दिए है। कल यहाँ पर हमने एक रेंज के बारे में डिस्कशन किया हुआ था और उस रेंज का यहाँ पर ब्रेकआउट हमें मिला था। हमने ए भी चीज़ क्लियर कर दी कि ब्रेकआउट हमें ऑलरेडी मिल चुका है, तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी रैली देखने को हमें मिल सकती है। तो यहाँ पर अगर देखें ऑलरेडी 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर मैं आपको कुछ लेवल्स पहले क्लियर कर देता हूँ कि लेवल्स क्या बने थे। तो 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर हमने एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि स्टॉक में एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न है, प्लस ऊपर से कई सारे अपसाइड डाउन मोमेंटम शेयर में हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे एग्जैक्टली डाउन साइड की ओर से स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था और इसी सपोर्ट को हमने मेंशन किया था यहाँ पर अगर देखें तीन जुलाई के दिन, ठीक है, तीन जुलाई को यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया था, उसके बाद एक अच्छी रैली आई थी। बट उससे पहले हमने एक चीज़ और क्लियर की थी कि डाउन साइड की ओर से अगर आप देखोगे तो स्टॉक में एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नजर आता है। डाउन साइड की ओर से स्टॉक में एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। मल्टीपल टाइम यहाँ पर अगर देखोगे इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन पे ये जो शेयर है सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। तो तीन जुलाई की यहाँ पर जो गिरावट हमें नजर आई थी इससे पहले दो जुलाई की अगर हम बात करें, जो यहाँ से फॉल हमें देखने को मिला था, मैंने तभी कह दिया था कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, डरने वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर जब ये सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न में ऊपर से रेजिस्टेंस से फेस कर रहा था, तो इस पैटर्न का अगर ब्रेकआउट करता है तो स्टॉक में यहाँ पर एक बड़ी रैली आ सकती है। और एग्जैक्टली वो चीज़ हमने देखी स्टॉक में, जैसे ही यहाँ पर अगर आप देखोगे, जैसे ही इस लेवल को स्टॉक ने ब्रेक किया, वैसे ही यहाँ पर हमें तीन जुलाई के दिन ही एक बड़ी ग्रोथ देखने को मिली थी। उसके बाद यहाँ पर अगर देखिए चार जुलाई के लिए हमने कुछ चीज़ें आपके साथ डिस्कस की थी। चार जुलाई यहाँ पर आप पॉजिटिव रह सकते हो, ये चीज़ भी मैंने कही थी, बट स्टॉक पहले सस्टेन करने आएगा, ऐसे भी मैंने पॉइंट्स यहाँ पर कहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखिए काफ़ी हद तक ये साइडवेज रहा, ऊपर गया और जैसे ही आज ये ओपन हुआ हल्का डाउन साइड की ओर आता है, फिर एक बड़ा पुश देखने को मिलता है अप साइड की ओर का, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर देखिए अगेन एक कंसोलिडेट करता हुआ नजर आया, जैसे यहाँ पर बढ़त रही, एक कंसोलिडेट किया इसने, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर अगर देखिए कंसोलिडेट किया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर अगर आप देखोगे कंसोलिडेट किया, तो यहाँ पर अगर देखिए मल्टीपल टाइम स्टॉक में जो ग्रोथ आती है उसके बाद कंसोलिडेशन पीरियड में आता है, फिर यहाँ पर अगर देखिए ग्रोथ आती है फिर कंसोलिडेट करता है, फिर ग्रोथ रहती है, फिर कंसोलिडेट करता है। तो यहाँ पर अगर देखें मल्टीपल टाइम वो चीज़ हम यहाँ पर देखते आ रहे हैं। और एग्जैक्टली यहाँ पर अगर देखें अभी के लिए भी वही चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिलती है, स्टॉक जो है एक कंसोलिडेशन पीरियड में यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर इसके अंदर ही अगर क्लोजिंग मिलती है और नेक्स्ट ट्रेडिंग सीजन अगर ऊपर की ओर का ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक में और एक बड़ा बूम देखने को हमें मिल सकता है। इस पॉइंट के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। यहाँ पर अगर देखें मझगांव ने GARDEN REACH SHIP BUILDERS की भी हम बात करें तो कल हमने इसे डिस्कस किया था। स्टॉक ने आज अपना एक नया हाई क्रिएट किया, two thousand six hundred and eighty seven rupees का हाई है, बिल्कुल इसने आज ही यह नया हाई लगा। स्टॉक 2650 के अराउंड ट्रेड कर रहा है, वन नाइन्टी वन रुपीज़ के अराउंड तक की अच्छी रैली स्टॉक ने यहाँ पर बताई है। और शेयर में अगर हम देखें तो आगे हमें उम्मीद है कि स्टॉक में और एक बड़ी रैली आएगी, क्योंकि हमने कल भी लेवल्स में क्लियर कर दिया था कि स्टॉक में ऑलरेडी एक बड़ा ब्रेकआउट हमें मिल सकता है और एक अच्छी तेजी हमें देखने को यहाँ पर मिलने वाली है। एग्जैक्टली क्योंकि यहाँ पर अगर देखें दो बार स्टॉक में गिरावट रही थी और यहाँ से जब स्टॉक में ब्रेकआउट मिला वैसे ही एक रैली रही, फिर उसके बाद ये शेयर साइडवेज रहा, फिर एक रैली रही और अगेन ये साइडवेज है। यानी ब्रेकआउट के बारे में हमने पॉइंट कल ही डिस्कस किए थे कि स्टॉक में यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिलता है, इस ट्रेड लाइन को ये ब्रेक करता है, वैसे ही यहाँ पर एक बड़ी तेजी आ सकती है। हाँ, क्योंकि हमने पहले अगर देखिए एक बड़ी गिरावट स्टॉक में देखी, फिर उसके बाद एक रिकवरी भी देखी, यहाँ पर गिरावट आई थी, गिरावट हमें देखने को मिली, फिर उसके बाद डाउन साइड की ओर इसने सपोर्ट लिया, वी शेप रिकवरी रही, अगेन ब्रेकआउट मिला और यहाँ से स्टॉक जो है कंटिन्यूसली एक बढ़त भी हमें बता रहा है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान रखो। कोचिन शिपयार्ड भी बड़ा है, यहाँ पर अगर देखिए इस सेक्टर से रिलेटेड जो भी स्टॉक है उन सभी ने आज मल्टीपल हाइज लगाए हैं और कोचिन शिपयार्ड बिल्कुल अपर सर्किट में लॉक्ड हो गया है। यहाँ पर अगर देखिए two thousand six hundred and seventy nine rupees के अराउंड शेयर जो है ट्रेड करता हुआ हमें नजर आता है, two forty three point sixty rupees तक के रिटर्न ये ऑलरेडी दे चुका है। स्प्लिट शेयर को डिस्कस करें तो यहाँ पर अगर देखिए वेंटेक नॉलेज की हम बात कर ले, Ventech knowledge academy limited four seven four thirty seven rupees का शेयर है। आ, स्प्लिट की, स्प्लिट का अनाउंसमेंट कंपनी की ओर से किया गया है, टेन एच टू वन का स्प्लिट कंपनी दे रही है। एक शेयर जो है दस शेयर में टूटने वाला है बारह जुलाई।
2024 से पहले बाय करते हो तो इसका बेनिफिट आपको मिल जाएगा। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली इन शेयर्स को लेकर इस वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर देना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you.